कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग सभी अच्छे होंगे और अच्छे से अपना अध्ययन कर रहे हैं, अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, क्योंकि सीबीएसई आपके एग्ज़ाम समय पर लेगी तो आप सभी अच्छे से मन लगाकर पढ़ाई कीजिए। आज हम अपना अगला जो चैप्टर है chapter number ten, parties and party system in India, Bharat में दल एवं दलीय प्रणाली। इसका हमने एक वीडियो पहले देखा था। इसका कंटेंट, इसके कंटेंट में शामिल है Congress system, bi party system and multi party coalition system. और हमने इसमें कांग्रेस सिस्टम का जो पहला वीडियो वो हमने देखा था और उसके बाद आज के इस वीडियो में हम बाई पार्टी सिस्टम यानी द्विदलीय प्रणाली और बहुदलीय गठबंधन प्रणाली के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह से भारतीय राजनीति के अंदर द्विदलीय प्रणाली प्रमुख रही और गठबंधन प्रणाली भी और बहुदलीय मल्टी पार्टी सिस्टम भी आया, तो उसके बाद भी किस तरीके का रूप भारतीय राजनीति का और दलीय स्वरूप जो है वो निकलकर सामने आया है। तो सबसे पहले द्विदलीय प्रणाली, यहाँ पर हम देखते हैं कि द्विदलीय प्रणाली आखिर होती क्या है। द्विदलीय प्रणाली एक ऐसी प्रणाली है जहाँ दो प्रमुख राजनीतिक दल सरकार के भीतर राजनीति को प्रभावित करते हैं। दो दलों में से आम तौर पर एक के पास विधायिका में बहुमत होता है और प्राय बहुमत या शासक दल कहलाता है, जबकि दूसरा अल्पमत में होता है जिसे विपक्ष दल कहा जाता है। तो आपने शुरू में देखा बच्चों कि किस तरीके से भारत में एक दलीय प्रभुत्व का दौर था, जहाँ पर एक ही दल था, विपक्ष का अस्तित्व नहीं था। पर फिर एक ऐसा समय आया जब द्विदलीय प्रणाली यानी दो प्रमुख दल सत्ता में आए, अस्तित्व में आए और टर्नओवर बारी-बारी से उन्होंने सरकारें बनाई और बारी-बारी से वो विपक्ष में बैठे। तो यहाँ पर मुद्दा उठता है कि द्विदलीय प्रणाली के कौन सी प्रणाली अच्छी है, तो गुण क्या है और दोष क्या है, ये यहाँ पर हम इसमें देखेंगे। तो द्विदलीय प्रणाली के कुछ गुण हैं। इससे क्या होता है, इसमें सरकार स्थिर होती है क्योंकि इसमें मंत्रिमंडल और विधानमंडल दोनों में से एक ही दल का बहुमत होता है। कठोर दलीय अनुशासन के कारण ना तो मंत्रिमंडल के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पास किया जा सकता है और न ही समय से पूर्व चुनाव कराए जा सकते हैं, यानी बारी-बारी से एक-एक दल सत्ता में आ जाता है। इसमें सरकार बहुमत पर आधारित होने के कारण अधिक दृढ़ या शक्तिशाली होती है। इसी कारण वह अपनी नीति को आसानी से लागू कर सकती है। बिलों पर वाद विवाद करते समय मंत्रिमंडल को बहुमत के कारण अधिक कठिनाई के बिना बिल पास करवाने नहीं पड़ते। प्रत्येक बिल सरलता से पास हो जाता है। इसमें स्थायी सरकार होने के कारण दीर्घकालीन योजनाएँ लागू की जा सकती है और नीति को भी प्रभावी रखा जा सकता है। यानी एक दल जो अपनी नीति लेकर आता है उस नीति के अकॉर्डिंग वो अपनी गवर्नमेंट को आगे बढ़ा सकता है।
इसमें सरकार अच्छे या बुरे शासन के लिए पूर्ण रूप से उत्तरदायी होती है, क्योंकि मंत्रिमंडल में एक ही दल के सदस्य होते हैं, एक दल पावर में होता है, एक ही दल जिम्मेदार है, तो उत्तरदायी सरकार का जन्म होता है। यह जनमत की भावना पर आधारित प्रणाली है। इसमें जनता प्रत्यक्ष रूप से सरकार का चुनाव करती है। जनता की इच्छा के अनुसार ही कोई भी राजनीतिक दल सत्तारूढ़ होता है। स्पष्ट बहुमत के कारण इसमें सरकार बनाना आसान होता है। इसी कारण यह बहुदलीय प्रणाली भी की तरह भ्रष्ट तरीकों से सरकार बनाने के दोषों से जनता को राजनीतिक शिक्षा भी मिलती है। इसमें संगठित विरोधी दल होता है, यानी विपक्ष भी मजबूत होता है, जो सरकार की रचनात्मक आलोचना करके सरकार को जनता की इच्छा का ध्यान दिलाना, दिलाता रहता है। इससे सरकार जन इच्छा के प्रति जागरूक बनी रहती है। इसमें निरंकुशता की भावना नहीं होती। शासन का संचालन जनतंत्रीय भावनाओं को ध्यान में रखकर किया जाता है। और द्विदलीय प्रणाली के दोष, अब कुछ दोष भी होते हैं, कुछ इसमें कमियाँ भी रह जाती हैं, वो किस प्रकार है? इसमें मंत्रिमंडल की तानाशाही की स्थापना हो जाती है, क्योंकि विधानमंडल में मंत्रिमंडल का बहुमत रहने के कारण हर बिल को पास कराने की सुविधा रहती है, यानी एक बिल सत्ता में, एक दल सत्ता में और दूसरा दल विपक्ष में, और जिसका बहुमत है वो अपने अकॉर्डिंग सारे काम करता है, तो वो तानाशाह बन जाता है। इसमें विधानमंडल मंत्रिमंडल के हाथों का खिलौना बनकर रह जाता है, क्योंकि बहुमत के नशे में मंत्रिमंडल विधानमंडल पर हर अनुचित व उचित दबाव डाल सकता है। इसमें मतदाताओं की स्वतंत्रता सीमित हो जाती है, क्योंकि उनके सामने दो ही दल होते हैं, जिनमें से एक को वे ही चुन चुन सकते हैं, और इसमें सभी वर्गों को उचित प्रतिनिधित्व नहीं मिलता, क्योंकि जटिल सामाजिक संरचना में जन प्रतिनिधित्व के लिए कई दलों का होना आवश्यक है। क्योंकि हमारी, हमारे यहाँ कितनी विविधता है, डाइवर्सिटी है ना इंडिया में, तो डाइवर्सिटी के कारण दो दल सबको रिप्रेजेंट कर देंगे ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो हमारे यहाँ पर तो मल्टी पार्टी सिस्टम होना जरूरी है, और जो आज चल रहा है मल्टी पार्टी सिस्टम, अभी हम इसके बाद देखेंगे। इसमें सारा देश दो परस्पर विरोधी गुटों या विचारधाराओं में बढ़ जाता है, जिससे राष्ट्रीय एकता के लिए खतरा उत्पन्न हो जाता है। तो ये कुछ दोष हैं द्विदलीय प्रणाली के। इस प्रकार कहा जा सकता है कि इस प्रणाली में निर्वाचकों की स्वतंत्रता सीमित होती है, यानी हमारे पास ऑप्शन ज़्यादा नहीं होते, और संसद की स्थिति मंत्रिमंडल के हाथों में एक खिलौने जैसी हो जाती है। लेकिन फिर भी यह प्रणाली सर्वोत्तम मानी जाती है। संसदीय व अध्यक्षात्मक सरकारों की सफलता के लिए इसका होना बहुत आवश्यक है। स्थिर प्रशासन व उत्तरदायी सरकार के रूप में आज यह प्रणाली अमेरिका और ब्रिटेन में सफलतापूर्वक कार्य कर रही है। अतः निसंदेह रूप से ये प्रणाली बहुत ही महत्वपूर्ण है। पर हमारे यहाँ पर लिमिट नहीं है कि दो ही दल होंगे। जैसे अमेरिका और ब्रिटेन में तो दो दो ही दलों को मान्यता प्राप्त है, ज़्यादा दल नहीं होते। पर हमारे यहाँ क्या किया गया? बहुदलीय प्रणाली को अपनाया गया। हमारे यहाँ को ये किसी भी तरीके से बाउंडेशन नहीं है कि दो ही दल होंगे, एक ही दल होगा। तो हमारे देश के अंदर क्या व्यवस्था की गई? मल्टी पार्टी सिस्टम यानी बहुदलीय निर्वाचन प्रणाली। अब ये भारत में बहुदलीय गठबंधन प्रणाली। अब हमारे यहाँ मल्टी पार्टी सिस्टम था जो आज जाकर क्या बन गया है, एक गठबंधन प्रणाली के रूप में परिवर्तित हो गया है। हम इसको देखेंगे कि किस तरीके से भारत की जब भारत का निर्माण हुआ था, जब सरकारों का बनना शुरू हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस, तब सत्रह साल तक, बीस साल तक जो वन पार्टी सिस्टम रहा, एक ही पार्टी अस्तित्व में रही, एक ही पार्टी काम करती थी, तो किस तरीके से वो एक पार्टी जो है सत्ता के अंदर बनी हुई थी। परंतु आज आज यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारे दल जो हैं वो अस्तित्व में हमें दिखाई देते हैं और वो किस तरीके से राजनीति के अंदर एक गठबंधन सरकारों का दौर जो है वो चला नाइन्टीज़ के दौर में, उसका यहाँ पर हम अध्ययन करेंगे। बहुदलीय प्रणाली एक ऐसी प्रणाली है जिसमें राजनीतिक वर्ण क्रम के पार विभिन्न राजनीतिक दल राष्ट्रीय चुनाव लड़ते हैं और सभी के पास या तो अकेले में या गठबंधन में सरकारी पद प्राप्त करने की योग्यता होती है। जब किसी आम चुनाव में किसी अकेले दल को साफ बहुमत नहीं मिलता, तब दल या तो संसदीय बहुमत के समर्थन से गठबंधन कैबिनेट बनाते हैं या फिर अल्पमत कैबिनेट बनाते हैं, जिसमें एक या अनेक दल हो सकते हैं। जब एक आम चुनाव में किसी एक पार्टी के लिए स्पष्ट बहुमत नहीं होता है, तो पार्टियाँ या तो गठबंधन मंत्रिमंडलों का निर्माण करती है, जो एक संसदीय बहुमत या अल्पसंख्यक मंत्रिमंडलों द्वारा समर्थित होती है, जिसमें एक या अधिक दल शामिल हो सकते हैं। और इसका क्रम कब से शुरू हुआ वो देखिए, ये यहाँ भारत के अंदर 1977 में, ये आप पढ़ चुके हैं पहले भी, 77 के बाद कई बार बहुदलीय गठबंधन सरकारें बनी और सबसे पहले ऐसी सरकार थी मोरारजी देसाई द्वारा जो सरकार बनाई गई, उसका गठन किया गया था। यह सरकार सन 1977 में गठित की गई थी आपातकाल के बाद। अगर आपने पढ़ा हो, याद हो आपको, तो ये जून उन्नीस तक रही थी और इसमें चुनाव जीतकर नेता मोरारजी देसाई जो थे वो गैर, पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री बने। जनता पार्टी में कई दल शामिल थे, परंतु इनमें आपसी तालमेल की कमी थी और नेतृत्व को लेकर यह एकजुट नहीं रह पाए। उसके बाद चरण सिंह की सरकार बनी जुलाई 1979 से जनवरी 1980 तक। भारतीय लोकदल के नेता चरण सिंह भारत के प्रधानमंत्री बने। इन्हें कांग्रेस ने बाहर से समर्थन दिया, परंतु अपना समर्थन वापस लेने के बाद यह सरकार गिर गई। उसके बाद विश्वनाथ प्रताप सिंह की सरकार बनी, जो कि 1989 से जनता दल ने राष्ट्रीय मोर्चा बनाया। ये गठबंधन बन गया, जिसे भारतीय जनता पार्टी तथा लेफ़्ट ने बाहरी समर्थन दिया और वीपी सिंह भारत के प्रधानमंत्री बने और उनकी सरकार दिसंबर 1989 से 1990 तक चली। अब बच्चों, एक बात यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि जो ये 1989 है, इससे लेकर आज तक जो भी गवर्नमेंट बनी है, वो सब गठबंधन की सरकारें हैं, वो विभिन्न प्रकार के अलायंस की सरकारें हैं। इनकी सरकार के गिरने का कारण चंद्रशेखर द्वारा फूट डालना बताया जाता है और इसके बाद चंद्रशेखर सरकार बनी। चंद्रशेखर ने कांग्रेस के बाहरी समर्थन से सरकार बनाई और यह सरकार नवंबर 90 से जून 91 तक कांग्रेस के समर्थन दिए जाने तक भारत में चलती रही। ठीक है? उसके अब देखिए कितनी जल्दी जल्दी एक एक साल के टर्नओवर से सरकारें बन और बिगड़ रही हैं। तो इसमें क्या हो रहा है? इसमें जो गठबंधन है ना, वो स्ट्रांग नहीं है। इसमें गठबंधन जो है, उनको, उनके अंदर आपसी एकता स्थिर नहीं है। अब आगे देखिए, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार। यह सरकार भी अगर हम देखेंगे तो इसमें बहुत ही उठापटक हुई थी और आगे जाकर यह जो मोर्चा है, ये बहुत अच्छा बना। 1996 के चुनावों में भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर सामने आई। भारतीय जनता पार्टी ने एक सौ इकसठ सीटें जीती और कांग्रेस ने 140 सीटें तो सबसे बड़ी पार्टी थी। तो राष्ट्रपति ने वाजपेयी को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया, परंतु वाजपेयी लोकसभा में अपना बहुमत नहीं सिद्ध कर पाए और तेरह दिन बाद उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। उसके बाद देवगौड़ा सरकार। देवगौड़ा ने क्या किया? वाजपेयी जी अपना समर्थन सिद्ध नहीं कर पाए और एच डी देवगौड़ा ने क्षेत्रीय दलों और कांग्रेस के बाहरी समर्थन से प्रधानमंत्री बने, पर वो ज़्यादा टिके नहीं। वह जून 96 से अप्रैल 97 तक केवल 11 महीने सरकार चला पाए। कांग्रेस द्वारा समर्थन वापसी के साथ ही देवगौड़ा की सरकार गिर गई और फिर कौन बने? गुजराल, आई के गुजराल। अप्रैल 97 में देवगौड़ा के बाद इंद्र कुमार गुजराल भारत के प्रधानमंत्री बने। कांग्रेस ने एक बार फिर संयुक्त मोर्चा सरकार को समर्थन दिया, लेकिन कुछ समय बाद कांग्रेस ने अपना समर्थन वापस ले लिया और आई के गुजराल भी ज़्यादा समय तक सरकार नहीं चला पाए। गुजराल मार्च 98 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। तो जब तक सपोर्ट मिलता रहा तब तक तो ये रहे। तो गठबंधन थे ये ये सारे के सारे क्या थे? गठबंधन थे, पर ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग गठबंधन नहीं थे। अब इस।
में क्या हुआ? फिर से वाजपेयी सरकार आई। देखिए 1998 में मध्यावधि चुनाव हुए, इसमें भारतीय जनता पार्टी को 182 सीटें सीटें मिली और सबसे बड़े दल के रूप में इन्होंने लोकसभा में अपनी जगह बनाई। इस दल ने राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन का निर्माण किया, यानी पहले ही गठबंधन बना लिया कि बाद में पूरी सीटें मिलेगी नहीं, फिर सपोर्ट मांगते फिरेंगे, तो पहले ही इन्होंने एक अपना मोर्चा बनाया, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए। और आपके पूरा एक प्रश्न आएगा कि एनडीए की सरकार, भारत में एनडीए सरकारों का रोल या किसी भी तरीके से उस प्रश्न को एलोबरेट किया जा सकता है। तो यहाँ से एनडीए का गठन हो रहा है, कब से? 1998 में अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार से। तो गठबंधन निर्माण हुआ और इन्होंने कई क्षेत्रीय दलों को अपने साथ मिलाया तथा अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री बने। लेकिन तेरह महीने बाद एआईडीएमके ने अपना समर्थन वापस ले लिया और अप्रैल 1919 में यह सरकार फिर गिर गई। अक्टूबर 1919 में भाजपा ने अपना स्थायी गठबंधन बनाने में सफलता पाई और वाजपेयी जी पुनः प्रधानमंत्री बने और अब की बार उनकी सरकार ने पांच साल पूरे किए सन 2004 तक। यानी अटल बिहारी वाजपेयी तीन बार प्रधानमंत्री बने, पहले तेरह दिन के लिए, फिर तेरह महीने के लिए और उसके बाद उन्होंने थर्ड अपने कार्यकाल में पांच साल पूरे किए। इसके बाद देखिए मनमोहन सिंह सरकार। अब मनमोहन सिंह सरकार कब बनी? सन 2004 में चुनावों में कांग्रेस ने 145 सीटें जीतकर अकेले सबसे बड़े दल के रूप में उभरी, जबकि भाजपा को 138 सीटें मिली। देखिए किसी को भी बहुमत नहीं मिल रहा। और यहाँ पर आप एक बात समझेंगे कि दल दो इंपॉर्टेंट चल रहे हैं, परंतु दोनों क्षेत्रीय दल जो है वो उन पे हावी हो रहे हैं। अब यहाँ पर कांग्रेस ने क्षेत्रीय दलों तथा लेफ्ट दलों के साथ मिलकर संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए, ठीक है, बनाया, जिसमें मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री बने और उनके इस काल को यूपीए वन कहा गया। फिर सन 2009 में यूपीए ने पुनः वापसी की, कांग्रेस ने 206 सीटें जीती, मनमोहन सिंह पुनः प्रधानमंत्री बनाए गए और उनकी इस कार्यकाल को यूपीए टू कहा गया और वे सन 2014 तक प्रधानमंत्री रहे। तो यूपीए वन और यूपीए टू दो कार्यकाल पूरे किए यूपीए के गठबंधन ने, और एनडीए का गठबंधन पहले एक कार्यकाल पूरा कर चुका है। और अब ये यहाँ पर जब मोदी सरकार सबसे पहले बनी तो वो भी एनडीए का गठबंधन था, और अभी जो मोदी सरकार चल रही है वो भी एक एनडीए का गठबंधन है। मोदी सरकार भी बहुदलीय गठबंधन वाली सरकार है। सन 2014 के चुनावों में यद्यपि भाजपा ने 282 सीटें जीती तथा उन दो सौ, दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में 303 सीटें जीती, यानी ये अलग-अलग केवल अकेले एक पार्टी की इतनी सारी सीटें थी। और अगर उनके अलायंस की एनडीए की देखें तो 2019 के अंदर एनडीए ने 338 सीटें जीती थी और अकेले भाजपा ने 303 सीटें जीती थी। तो यहाँ भाजपा को पूर्ण बहुमत मिला हुआ है, परंतु केंद्र में सरकार केवल अकेले भाजपा की नहीं है, बल्कि भाजपा के गठबंधन की है, जिसका नाम राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए है, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस। सन 2014 से अब तक भाजपा को पूर्ण बहुमत हासिल है, यानी एक दल पूर्ण बहुमत हासिल किए हुए है, फिर भी वो दल अकेले सरकार न चलाकर अपने गठबंधन की सरकार चला रहा है। और ये एक बहुदलीय गठबंधन सरकार है जिसका नेतृत्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। तो अब क्या समझ में आ रहा है कि भारत के अंदर सीन कैसा हो गया है? भारत में सीन ये हो गया है कि दो प्रमुख दल नहीं है, बल्कि दो प्रमुख गठबंधन है, ठीक है। और दोनों प्रमुख गठबंधनों में दो दल मेन है, भाजपा और कांग्रेस। बाकी दल जो है वो छोटे-छोटे दल है, क्षेत्रीय दल है। भारत में बहुदलीय प्रणाली विद्यमान है, परंतु राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए तथा संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए के कारण द्विदलीय प्रणाली की विशेषताएँ भी देखने को मिलती है। तो हमारे यहाँ है क्या? बहुदलीय प्रणाली है भारत में, परंतु विशेषताएँ क्या देखने को मिल रही है? द्विदलीय प्रणाली की विशेषता देखने को मिल रही है, क्योंकि यह दोनों गठबंधन और इन दोनों गठबंधनों के प्रमुख दल भाजपा व कांग्रेस ही मुख्य दल हैं। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन तथा संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन दो राजनीतिक दल ना होकर कई छोटे-छोटे दलों के गठबंधन हैं। और बच्चों, आपको यहाँ पर ये वाला वीडियो देखने के बाद इन गठबंधनों में कौन-कौन से दल शामिल हैं ये आपको अपने रजिस्टर में नोट करना है। आप इसे सर्च करेंगे, आपको पूरी लिस्ट मिल जाएगी कि एनडीए में कौन से दल शामिल है, यानी एनडीए के घटक दल कौन-कौन से हैं और यूपीए के घटक दल कौन-कौन से हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अपने रजिस्टर में ये काम जरूर करेंगे। कुछ छोटे दल ना तो राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन में शामिल है, क्योंकि कब कुछ दल ऐसे भी है, जैसे आम आदमी पार्टी को ले लो, आम आदमी पार्टी ना यूपीए में शामिल है और ना ही एनडीए में शामिल है, तो ऐसे दल भी बहुत सारे हैं भारत के अंदर, और ना ही संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन में शामिल है। तो क्या हो गया, मल्टी पार्टी सिस्टम हो गया ना। इन दलों ने, अब ये दल कोई ऐसे वैसे नहीं है कि आप इनको इग्नोर कर दें, ये इन दलों ने 2009 के लोकसभा चुनावों में 20% सीटें हासिल की थी और 2014 के आम चुनावों में 28% सीटें हासिल की थी। अतः इन्हें नजरअंदाज नहीं किया जा सकता और यही भारतीय राजनीति की का विशिष्ट रूप है। तो भारतीय राजनीति में क्या देखने को मिला आपको कि इसके अंदर हमें द्विदलीय प्रणाली की विशेषताएँ भी दिख रही है, परंतु वास्तविक रूप से यहाँ पे बहुदलीय प्रणाली है और बहुदलीय प्रणाली में दो मेन गठबंधन गठबंधन सरकारों का उदय जो है वो भारत की राजनीति की एक प्रमुख विशेषता है, जहाँ पर विभिन्न जो दल है मल्टी पार्टी सिस्टम में वो मिलकर अपना गवर्नमेंट जो है उसको फॉर्म कर रहे हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा कि भारत में किस तरीके से दलीय प्रणाली का विकास हुआ और कैसे कांग्रेस सिस्टम, कैसे कांग्रेस प्रणाली थी जो अपने में सारी विचारधाराओं को समेटे हुए थी और वन पार्टी सिस्टम चल रहा था। उसके बाद दो प्रमुख दलों का अस्तित्व सामने आया, पर जब दोनों में से किसी को भी बहुमत नहीं मिला तो गठबंधन सरकारों का युग सामने आया और आज हमारे सामने हम देखते हैं कि विभिन्न मोर्चे बने हुए हैं, गठबंधन बने हुए हैं, जो चुनावों से पहले ही अलायंस बन जाते हैं और वह अलायंस आपस में किस प्रकार मिलजुल कर चुनावों को लड़ते हैं और फिर बाद में जो सरकारें बनती हैं वो भी अलायंस की गवर्नमेंट बनती है। तो ये भारतीय राजनीति की खास विशेषता है आप जो आपको समझ में आई होगी। इसके बाद हम अपना नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीडियो में शुरू करेंगे। तब तक आप इसी, इस चैप्टर के पूरे क्वेश्चन आंसर करिए और अपने नोट्स तैयार कीजिए। घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए और खुश रहिए और पढ़ाई बहुत अच्छे से कीजिए।